मैं देश को संदेज देती हूँ, मेरा भाईनर शहर को संदेज देती हूँ, आववान करती हूँ, कि आपको रस्ते पे कहां भी भीक मांगता हुआ, हाँ या रस्ते पे कहां भी घुमता हुआ बच्चा देखे, तो प्लीज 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 आपके आजू बाजू क्या मुं प्राप्त होनी ही चाहिए हमारे महानगरपाली का कि निवाशी वस्तिव हुआ है चेना स्कूल में निवाशी वस्तिव हुआ है जहां बच्छों लड़के लोग के लिए निवास का भी व्यवस्ता है याने जो बच्चे के मम्मी या पापा में से एक भी नहीं है तो उस बच्चे को वहाँ हम एडमिशन दे सकते हैं वहाँ निवासी रह सकते हैं वहाँ खाना पीना रहने की सोय है और वहाँ तुम्हारा बच्चों का पढ़ाई भी होता है यानि वन से एट तक के बच्चे वह के रहने खाने पीने सब का बंदोबस करेंगी पहली से लेके आठ वी तक वेरी नाइस यह मैसेज भी मैं जरूर चाहूंगा लोगों तक पहुंचाने के लिए आप फिर से बताएं सिक्षण विवाग में आपका पद क्या है शिक्षण विवाग में मैं एक तीचर ही हूँ पर मेरा पद मैंने बालरक्षक राज्य लेवल पर बालरक्षक का बुमी का निभाई है इसके लिए मुझे शिक्षण विवाग ने यहां नियुक्त किया था कि आप जाके वो बच्चों का सर्वे कीजिए और उस बच्चों को कोई भी आपके अपनी महानगरपाली का कि नज्जी की स्कूल में एडमिशन करा के दीजे तो इनके हिसाब से महेशवरी उद्धन से सबसे नज्जी की स्कूल उनको यह पढ़ती है इसने हमने यहां उनका एडमिशन करा है तो आज हमारे 28 बच्चों का एडमिशन यहां हो चुका है और आगे हम चार से पांस दिन में बाकी के दस से पंदर जो बच्चे बसते हैं उनका भी एडमिशन हम यह विक में कंप्लीट करेंगे तैंक यू सो मच आल आफ यू आप सबको मेरी तरफ से भी बहुत-बहुत बदाई है बिटा आप इधर आईए इधर आईए बिटा आप नीलम जी को कब से जानती हो यह कब से पढ़ा रही है आपको और अब तक आपने क्या सीखा है और आज आपको स्कूल में पढ़ने का मौका मिलेगा कैसा लग रह तो तूर्मारी बहुत अच्छा पढ़ाती हमें बहुत चीज सिकाती है हमें वो हम अगर भे हमारे मीश पे आज आपको कैसा लग रहा है आपका स्कूल में एंडमिशन होके बहुत अच्छा लग रहा है बहुत अच्छा तो आप पढ़ोगी आगे क्या बनना चाहोगी पढ़कर के आप मैं पुलीस इंस्पेक्टर बनना चाहती हो क्या बात है क्या बात है पुलीस इंस्पेक्टर बन करके देश की सेवा करना चाहती हो मैं उमीद करता हूँ मैं उपर वाले से दौा करूँगा कि आपकी ये विस आपकी ये मनो कामना जरूर पूर नहीं झाल्योंजू झाल्योंब नौयजू